तो भाई अभी Just OnePlus ने अपना एक नया फोन लॉंच करा, OnePlus का Nord CE4 एंड मुझे फोन कुछ जादा ही अच्छा लगा है, on paper at least, लेकिन real life में कैसा है, वो जानने के लिए, मैं चले किया भाई, ऑफ्लाइन मार्केट में क्योंकि ऑनलाइन दो तीन दिन टाइम लगा था, इसके लिए हमने खरीट के लेके आ आ गया भाई, आप लोग के लिए, य ये जो फोन है, अगर मैं आपको दिखा हूँ, ये मिरको पड़ा है 24,999 रुपीज में, लेकिन bank discount लगाने के बाद मैं 23,999 में पढ़ गया, मैंने कली लिया भी थी कली इसको, and 24 घंटे से मैंने इसके अपना SIM card डालके बहुत ही अच्छे से use करा है, and सारी चीज़ा बताता ह review of OnePlus Nord CE4, so let's begin! Cover है भाई, ये भी काफी अच्छी quality का, start करता है build quality and design से, पूरा plastic का है, लेकिन मजबूत है, जादा कमजूर ने है, हलका फिल का आवाद आता है, लेकिन है जादा मेरे को problem दिखने को नहीं मिला, and weight इनलों ने बहुत अच्छे से balance किया, 189 ग्राम का weight बहुत अच्छे से balance है तो जादा heavy नहीं लगता है, side से curve होने करे से, हाथ में comfortably भी भी बढ़ जाता है, 8.4 mm के थिकना से, IP54 की protection है, तो हलका फिल का पानी का चीटा जाता है, तो जादा दिक्कत नहीं है, plus aqua touch है, मतलब अगर screen के पर पानी गिरा भी है, तो भी touch वगएरा काफी अच्छे से काम द टूटता नहीं है, तो मतलब उसका नुकसान भी है, तो फाइदा भी है, तो आप अपने हसाब से देख लो, बाकि fingerprint काफी जादा आते है, लेकिन ये वाला जो color है, black वाला gray type का है, मुझे personally अगर आप कुछ हो कहना, तो मुझे ये वाला color बहुत जादा अच्छा लगा है, compare to that blue color, जो थोड़ा था जादा ही, अजीब सा color में को लगा flashy type का थोड़ा, तो ये color मुझे काफी अच्छा लगा, black gray type का है, gradient है, तो अच्छा लग रहा है, मतलब color में में को जादा दिक्कत नहीं है, और इस बार हम लोगे ने design जो है, वो जो सबसे पहला OnePlus Nord आया था था न नीचे के साइड में आपको यहाँ पर speaker grill है, USB Type-C port है, main microphone hole है, एक यहाँ पर आपको sim card tray देखने को मिलता है, जो hybrid slot है, इस साइड में बाद करूँ तो volume rocker and power button ऊपर, यहाँ पर आपको speaker का grill एक और देखने को मिलता है, secondary noise cancellation microphone के साथ में IR blaster पे देखने को मिलता है, जो मुझ speaker वगरा, earpiece वगरा, सारी चीज़े हैं पर देखने को मिलती है, बागे front side में move करो तो यह 6.7 inch की screen देखने को मिलती है आपको, यह बहुत ही जादा अच्छी screen लगी मेरेको, 1100 Nets की peak brightness, मैंको brightness में इतनी कोई कमी महसूस नहीं, यह अच्छी brightness है, लेकिन जो display की quality है, वो अच्छी quality का यह है, मुझे personally, मैं तब आप देखो करने, इसले के colors जो है, जो quality है, वो मुझे बहुत जादा अच्छा लगा, और बहुत ही amazing है भाई, and सारी चीज़े आपको यहाँ पर देखने को मल जादी, high refresh rate वाला option भी है, and app specific high refresh rate वाला option आपको देखने को मिल जाता है लेकिन speed वगेरा इसकी जो है ना, वो काफी सही है, जादा दिकतनी होती है, and even जो face unlock भाई, not bad, काफी जादा फास्ट है, इसके अंदर मैंने 5G का 5G है, वो दाला मैं नवी मुंबई में रहता हूं, and 5G, VOLT, दोनों भी बहुत अच्छा से काम करता है, VOLT मैं को यहाँ पर VOLT, 5G हो गरा सब देखने को मिल जा रहा है, उसके बाद में Wildvine L1 का भी support आपको देखने को मिल जाता है, and मैंने जब YouTube वीडियो प्ले किया है यहाँ पर, तो भाई, यह जो phone है, मतलब usually यह price range में, अगर आप लोग कोई भी phone लेते हो, and उसके अंदर अगर आप लोग कोई भी 1080p 60fps वीडियो चलाते हो, तो उसको अगर 2x पर रखते हो, तो वीडियो जीटर मानने लगती है, लेकिन इसका processor इतना powerful enough है, कि भाई, इसकी वीडियो जीटर नहीं मारती, जैसे आप देख रहो, काफी smooth चल रही है, even 2x पर 1440p, 60fps HDR में रखा हूं, तो भी काफी अच्छ लेके दिखा हो, भी बहुत मसता है, अलाग कि इसके अंदर आपको Google का डाइलर देखने को मिलता है, तो मैंने Google Play Store से ओ डाल दिया, यहाँ पर डाल दिया, उसको by default set कर दिया है, उसके वाज़े से आप लोग call recording हो बहुत easily कर सकते हो, and ओ डाइलर is far better than Google डाइलर, यहाँ मेरा किन भाई, यहाँ पर बैटरी देखो, 40% अभी भी है, फिर भी 5 घंटे का almost screen on time दे दिया है, 5 घंटा अल्रेडी मिल चुगा, 40% अभी और है, 60% में 5 घंटे का screen on time, तो 40 घंटे में और समझ लो कितना मिलेगा, 2-3 घंटा और पकड़ लो भाई, तो 8 घंटे का सपस, आपको बैटरी लाइफ बहुत अच्छी मिलना लिए, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रुवत नहीं है यहाँ पर, जितना मैंने यूज करा कहीं पर मैंने ओवरीटिंग का भी sign देखनी को नहीं मिला, कैमरा की बात करो, तो यहाँ पर आपको Sony का LYT sensor देखनी को मिलता है, 50MP का, 8MP का ultrawide और 16MP का front facing camera है, जितना मैंने test करा अगर मैं आपको दिखा हूँ, मेन जो camera है, जब मैंने daylight में photo लिया, भाई, it is performing really well, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो, मैं को काफी अच्छा लगा यह camera, जो colors है, जो saturation है, जो sharpness है, जो sensor काफी बड़ा है, तो background blur भी काफी natural बहुत अच्छा निपिल रहता है, even colors जो है, वो काफी natural है, and sharpness वोगरा काफी अच्छी लगी मेरे को, like कोई में को जाधा problem देख नहीं को मिले, even जो dynamic range है, आप देख रहो जैसे, वो भी काफी decent है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, 25,000 के एसाब से दिखा जाएगा जाएग Please solve करो इसको देखो, आप लोग यहां पर पूरा जो portrait mode में भाई, काफी काम करने की सब्सक्राइब बहुत जाधा issues है portrait mode में, लेकिन overall ठीक है, मतलब ऐसा मैं बहुत खराब नहीं बोलुगा, and skin tone अगरा भी थोड़ा सा और improve हो जाना तो जाधा better हो जागा, बाकि जैसे front facing camera क की तरफ move करता हूं, तो यहां की skin tone काफी अच्छी है जो colors है वो भी काफी अच्छा है, but dynamic range थोड़ा सा better किया जा सकता है, जैसे आप ऊपर की तरफ यहां पर देख रहे हो, dynamic range में थोड़ा सा कमी में में को लगी, लेकिन overall ठीक है, मतलब ऐसा कुछ आपको जाधा deal breaker नहीं तो यहां पर 4K 30fps में बन रहे है, तो यहां पर 4K 30fps में बनाता हूं, चलता हूं तो stabilization का आपको एक idea लगेगा, stability काफी उतनी बंसेदार नहीं लगने, मेरेको 1080p शिफ्ट करते है, this is a 1080p 30fps video, यहां पर मैं same pace पर चलता हूं, तो आपको stability का यहां पर idea लगेगा, and it is much more stable than the 4K वीडियो, कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है, and focusing को अगरा देख लो कुछ इस तरह की है, this video is from the ultrawide camera, अप ultrawide से अगर vlog करने का कोशिशकर हो, तो कुछ इस तरह का vlog भी कर सकते हो, आपको idea लगे है कि skin tone लेगा, कैसे यह render करता है, and कैसे यह overall चीज़ों को manage करता है, audio ब आगी यह video front facing camera से बन रही है, अगर मैं इसकी stability की बात करूँ, अगर मैं फटा फट चल दू, तो आपको idea लगेगा, देखो overall ऐसा है, कि front facing camera, rear facing camera, दोनों भी camera से, mostly आप 1080p में बना सकते हो, जो main camera है, उससे सिरब आप 4K video 30 seconds में record कर सकते हो, तो यह video से देखने काद मैं एक ब जो main camera है, उसकी 4K video है, उसमें बहुत जादा shake है, तो वो बहुत जादा shake की time पर उतना जादा usable नहीं है, लेकिन 1080p video काफी usable है, उसमें जादा shake नहीं आता है, OIS वगरा भी काफी अच्छे से काम करता है, तो वो video काफी अच्छी लगी है, मिरको जादा कोई परिशानी नही लेकिन फिर भी ठीक है, कोई बुराई नहीं है, बाकी performance की तरफ बढ़ू, तो यहाँ पर मैं काफी खुश्य हो भाई, इसके अंदर snapdragon 7 generation 3 देखने को मिलता है, and it is a very very good chip भाई, बहुत अच्छा लगा मेरको इस चिप साथ, इसके साथ में UFS 3.1 storage देखने को मिलता है, यह यहाँ पर 3.1 मिल रहा है, काफी अच्छी देखने हो मिलता है, तो यहाँ पर 3.1 मिल रहा है, काफी अच्छी चीज़ है, plus LPDDR 4X देखने को मिल रही है, 5X तो नहीं मिल रही है, लेकिन कोई जाधा परिशान ही नहीं है, जितना इसमें benchmark को गयरा करके देखाना, सब से पहल 2,59,000 है, विच इस वेरी वेरी रिस्पेक्टेबल भाई, एंड, UFS जो स्टोरेज है, उसका स्पीड टेस्ट किया, तो उसकी भी स्पीड काफी अच्छी निकल किया, यहाँ च्छी स्पीड है, लेकिन रीट स्पीड थोड़ा सा कम मिल को यहाँ पर लगी, लेकिन जो पर्फॉरमस ना लाइक बोलता है एक श्याव फ्लेक्शिप किलर जैसा ना पर्फॉरमस इसका में को देखने को मिला है, लाइक मैं को कहीं तभी ना performance में ऐसा कुछ खराभी देखने को मिली, काफी fast काम कर रहा है, और काफी फ्लूइड है आपको लगेगा नहीं कि पर-च HDR में एक्ष्ट्रीम की सेटिंग देखने को मिलती है तो काफी सारी सेटिंग्स अनलॉक्ट हैं यहां पर तो 60fps का पूरा-पूरा मज़ा मिलने का चांस है यहां पर लेकिन स्मूध एक्ष्ट्रीम पर क्या हैं एक डाए लेकिन अगर बहुत ज्यादा हेवी खेल तो आपके परस तो भाई dedicated Poco X6 Pro जैसा डिवाइस है यहां पर यह भी फोन काफी अच्छी गेमिंग करवा दे रहा है जो काफी अच्छा लगा मेरेको तो आपको ज्यादा टेंशन लेने के दरूरत नहीं है अगर आप लोग नॉर्म आपको साथा टेंशन लेने के ज़रूरत नहीं है काफी optimized processor है एकदम बढ़ियां चलता है gaming experience भी अच्छा है daily experience भी अच्छा है RAM management भी मेरेको काफी सही लगा overall you will love this phone अभी तक जितना में यूस कर रहा हूँ अभी तक मिरेको कोई ऐसा दिक्कत दिखने को नहीं मिल रहा है बा कोई वीडियो देख रहा हूं YouTube तो भाई यह चीज़ आप देखे हो अभी भी देखो यहाँ पे 120 अपर चल रहा है जैसे मैं ऐसा है मूफ करता है तुरंती PIP चालो आता है और तुरंती वह PIP निचालता देपर यह फटक से PIP चालो बहुत जादा फास्ट और बहुत मज़ जितना मैं इसको यूज करा भाई देखो bloatwares नहीं है एड नहीं है दोनों चीज नहीं है तो बहुत सुकून है यहाँ पर ठीक है दूसरी बात यह दोनों नहीं होने के बाद में भी जो overall software मतलब जितना अच्छे से बनाया है in my 24 hours of usage मेरे को ना bugs देखने को मिले ना कोई फ आपर wallpaper and lifestyle में देखो तो ना सारा wallpaper and style में सब चीज आप change कर सकते हो and यहाँ पर है आपको बहुत सारी चीज़े देखने को मिल जाते हैं आप लोग शेल्फ औगरा रख सकते हो global search रख सकते हो बहुत सारी चीज़े देखने को मिल जाती है तो काफी मस्त है software इसका आपको मजा आएगा यूस करने में अच्छा दो चीज मिस हो गई मैं आपको बताना चाहूँगा इसके अंदर stereo speakers आते हैं and the quality of the stereo speakers are pretty good भाई काफी अच्छे speaker है जैसे display भी बहुत अच्छा है speakers भी बहुत अच्छे तो आपको multimedia का tension लेने की दरोती है और जितना मैंने यूस करा भाई इसके अंदर haptics भी बहुत ही बढ़िया वाले देखने को मिल जाते हैं आपको वह एक्दम सस्ते cheap haptics नहीं मिलते हैं काफी अच् है कि यह जो original oneplus nod आया था ना उसका जो vibe है उसका जो पूरा character है वो यहां पर में को देखनी को मिल रहा है तो ऐसा लगता है कि oneplus ने actually मैं अपने nod series को resurrect किया है इसके पहले तो भाई मतलब आईसा आईसा था समझ जा रहा हो ना आप लोग क्या क्या मैं मैं बोलना चारा बहुत ही बढ़िया overall complete package phone है हलांकि update के साथ में camera में जो portrait mode वाला section है उसको improvement करने की दुरौत है उसके अलावा phone एक्दम मज़ेदार लगा मेरे को बाई यह प्राइस रेंज में definitely आप लोग लोग ले सकते हो और तारीफ करो इसका मतलब यह नहीं बाई sponsor ए वीडियो अपने बाई बाई